नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस चैनल में। आइए जानते हैं ताजमहल के बारे में ये बातें जो आप नहीं जानते होंगे। आइए सुनते हैं ताजमहल के रोचक तथ्य। दोस्तों, ताजमहल भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के agra शहर में बनी एक ऐतिहासिक इमारत है। आम प्रचलित धारणा ये है कि इसे मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज महल की मौत के बाद उनकी याद में बनवाया था। क्या आप जानते हैं कि ताजमहल को शाहजहां ने बनवाया था? इस बात का कोई सबूत मौजूद नहीं है। ताजमहल का निर्माण 1632 में शुरू हुआ और 1653 तक चला। इस तरह ताजमहल बनने में 22 साल लगे। भारत के अलावा फ्रांस और टर्की के मजदूर भी मौजूद थे। ताजमहल की हर नींव वाले कोने में एक एक मीनार है। ये चारों मीनारें मकबरे को संतुलन देती हैं। ये चारों मीनारें 41.6 मीटर ऊंची हैं और इन्हें बाहर की ओर हल्का सा झुकाव दिया गया है ताकि ये मीनारें भूकंप जैसी आपदा में मकबरे पर न गिरकर बाहर की ओर गिरे। दूसरे विश्व युद्ध 1971 के भारत पाक युद्ध और 9/11 के बाद ताजमहल की सुरक्षा के लिए इसके गुंबद के चारों ओर बांस का सुरक्षा घेरा बनाकर इसे हरे रंग की चादर से ढक दिया गया था ताकि ये दुश्मनों की नजर से बचा रहे। ताजमहल यमुना नदी के किनारे बना हुआ है। ताजमहल का आधार एक ऐसी लकड़ी पर बना है जिसे मजबूत बनाए रखने के लिए नमी की आवश्यकता होती है। इस नमी को पास में बहने वाली यमुना नदी बनाए रखती है। ताजमहल को 28 तरह के कीमती पत्थरों से सजाया गया है जो कई देशों से लाए गए थे। इन बेशकीमती पत्थरों को अंग्रेजों ने निकाल लिया था। ताजमहल को जाने वाले मुख्य मार्ग के बीच जो फव्वारे लगे हैं वो किसी पाइप से नहीं जुड़े, अपितु हर फव्वारे के नीचे तांबे का एक टैंक है। ये सभी टैंक एक ही समय पर भरते हैं और दबाव बनने पर एक साथ ही पानी छोड़ते हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है कि शाहजहां ताजमहल जैसी ही एक काली इमारत बनाना चाहता था जिससे वो ताजमहल की खूबसूरती को देख सके, पर शाहजहां को जब उसके बेटे औरंगजेब ने कैद कर लिया तो उसका ये सपना बस सपना ही रह गया। दोस्तों, औरंगाबाद में बीबी का मकबरा नाम से एक जगह है जिसे मिनी taj भी कहा जाता है। ये ताजमहल नहीं बल्कि ताजमहल की कॉपी है। बुलंदशहर के एक मजदूर ने अपने पत्नी की याद में ताजमहल की नकल बनाने का प्रयास किया, हालांकि अपनी गरीबी के कारण वो इसे पूरा नहीं कर पाया। अब आपको ताजमहल को लेकर हिंदू पक्ष के दावे के बारे में भी बताते हैं। हिंदू पक्ष के अनुसार ताजमहल वास्तव में शिव मंदिर है जिसका असली नाम तेजो महालय है। आमतौर पर समझा जाता है कि ताजमहल नाम मुमताज महल, जो कि वहां पर दफन की गई थी, के कारण पड़ा। ये बातें दो कारणों के कारण ठीक नहीं बैठती। पहले तो ये कि शाहजहां की बेगम का नाम मुमताज महल नहीं था और दूसरी बात ये कि किसी इमारत का नाम रखने के लिए मुमताज नामक महिला के नाम से मुम को हटा देने का कुछ मतलब नहीं निकलता। ताजमहल शब्द के अंत में लगाया गया महल शब्द मुस्लिम शब्द नहीं है। अफगानिस्तान से लेकर अल्जीरिया तक किसी भी मुस्लिम देश में एक भी ऐसी इमारत नहीं है जिसे कि महल के नाम से पुकारा जाता हो। भारतवर्ष में 12 ज्योतिर्लिंग हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि तेजो महालय उर्फ ताजमहल उनमें से एक है जिसे कि नागनाथेश्वर के नाम से जाना जाता था क्योंकि उसके जलहरी को नाग के द्वारा लपेटा हुआ जैसा बनाया गया था।
जब से शाहजहां ने उस पर कब्जा किया, उसकी पवित्रता और हिंदुत्व समाप्त कर दिया। भवन का नाम में भी taj के स्थान पर taj होना चाहिए था, अर्थात यदि अंग्रेजी में लिखते हैं तो taj की जगह taj होना चाहिए था, जैसा कि उर्दू में ज के लिए नहीं ज का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, ये थे बहुत सारे रोचक तथ्य ताजमहल से जुड़े हुए। अगर आपके पास भी ऐसी कोई रोचक जानकारी है तो उसे हमारे साथ जरूर शेयर करें। आपकी राय और सुझाव हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर आप हमें बता सकते हैं। जुड़े रहें हमारे इस चैनल के साथ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं qutub minar से जुड़े हुए बहुत सारे रोचक तथ्य। तो हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ये जानने के लिए कि qutub minar से जुड़ी ये रोचक बातें क्या हैं। दोस्तों, qutub minar भारत की राजधानी दिल्ली के दक्षिण में मेहरौली भाग में स्थित है। ईंटों से बनी दुनिया की ये सबसे ऊंची मीनार है, जिसकी ऊंचाई 72.5 मीटर है। qutub minar के आधार का व्यास 14.3 मीटर है, जो शिखर पर जाकर मात्र 2.75 मीटर रह जाता है। ऐसा कहा जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने qutub minar का निर्माण 1193 में शुरू करवाया था। वो केवल पहली मंजिल ही बना सका था। उसके बाद दिल्ली के सुल्तान बने इल्तुतमिश ने इसकी 3 मंजिलों का निर्माण करवाया। इसके बाद 1368 में फिरोज शाह ने पांचवी और आखिरी मंजिल बनवाई। सन 1505 में qutub minar भूकंप से क्षतिग्रस्त हो गई थी। तब सिकंदर लोधी द्वारा इसकी मरम्मत करवाई गई। ऐसा कहा जाता है कि qutub minar का प्रयोग पास बनी मस्जिद की मीनार के रूप में होता था और यहाँ से अजान दी जाती थी। लेकिन यदि कोई qutub minar के बिल्कुल ऊपर खड़ा होकर पूरी शक्ति लगाकर चिल्लाए भी तो उसकी आवाज बड़ी मुश्किल से कोई सुन पाएगा। इस पर कुरान की आयतें लिखी हैं। ऐसा माना जाता है कि इस मीनार के निर्माण में जो पत्थर और सामग्री उपयोग की गई वो 27 हिंदू मंदिरों को तोड़कर बनाई गई थी। लेकिन मीनार पर केवल लिखा है कि कुतुबुद्दीन ने 27 मंदिर तोड़े थे, उसने मीनार बनाई ऐसा नहीं लिखा। मीनार के पास ही चौथी शताब्दी में बना लौह स्तंभ है, जिसे गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय द्वारा विष्णु ध्वजा के रूप में विष्णु पद पहाड़ी पर निर्मित किया गया था। दोस्तों, qutub minar को लेकर हिंदू पक्ष के दावे कुछ इस प्रकार हैं। हिंदू पक्ष के अनुसार वराह मिहिर, जो सम्राट चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नवरत्नों में से एक था और खगोल शास्त्री भी थे, उन्होंने इस मीनार का निर्माण करवाया था। इसका वास्तविक नाम विष्णु स्तंभ है। वराह मिहिर ने मीनार यानी कि स्तंभ के चारों तरफ नक्षत्रों का अध्ययन किया और उसके लिए 27 कलापूर्ण परितथ्यों का निर्माण करवाया था। इन परितथ्यों पर हिंदू देवी देवताओं के चित्र बने हुए थे। इन्हीं 27 परितथ्यों को तोड़कर qutub minar पर लिख दिया गया कि कुतुबुद्दीन ने 27 मंदिरों को तोड़ा। मीनार चारों ओर के निर्माण का ही भाग लगता है। इसमें मूल रूप से 7 मंजिलें थीं।
सातवीं मंजिल पर ब्रह्मा जी के हाथ में वेद लिए हुए मूर्ति थी जो तोड़ दी गई। छठी मंजिल पर विष्णु जी की मूर्ति के साथ कुछ निर्माण थे, वो भी हटा दिए गए। इसका सबसे बड़ा सबूत है पास में खड़ा लौह स्तंभ, जिस पर ब्राह्मी भाषा में लिखा हुआ है कि गरुड़ ध्वज सम्राट चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वारा स्थापित किया गया। जिस महान सम्राट के दरबार में महान गणितज्ञ आर्यभट्ट, खगोल शास्त्र और भवन निर्माण विशेषज्ञ वराह मिहिर हुए, ऐसे राज के राज्यकाल में जिसमें लौह स्तंभ स्थापित हुआ, तो क्या जंगल में अकेला स्तंभ बना होगा? तो दोस्तों, ये थे क़ुतुब मीनार से जुड़े हुए बहुत सारे रोचक तथ्य।